Hanuman movie देखने के बाद सबसे पहला सवाल आपके दिमाग में आएगा, ये मूवी बनी कितनी बजट में है? क्योंकि लास्ट ईयर हमने 600 करोड़ का रामायण आई मीन आदि पुरुष देखा था। इंडिया की पहली ऐसी superhero movie जिनके सुपर पावर्स हमारे हिस्ट्री गॉड से आए हैं। इस मूवी के अंदर हनुमान जी की सुपर स्ट्रेंथ वाली पावर तो अधीरा मूवी के टीजर के अंदर इंद्रदेव की लाइटनिंग पावर को दिखाया, तो इससे ये पता चलता है कि बंदा बहुत ही सीरियस है। और रिव्यू तो स्टार्ट करेंगे, बहुत सारे नेगेटिव पॉइंट्स भी है, लेकिन मैं पहले ही ये कह दूं, इस मूवी को लेकर डायरेक्टर prashanth varma का विजन और उनका रिलीजियस कन्विक्शन 10 ऑन 10। इन्होंने 2018 में अभी और 2021 में ज़ॉम्बी रेड्डी जैसी मूवीज बनाई है। ABHI ka review हम करेंगे 2 आवर 40 मिनट्स लंबी मैंने मूवी तेलुगु में देखी हनुमान। सबसे पहला पॉजिटिव है, जितने भी सीन्स बिना वीएफएक्स के हैं एकदम ऑसम स्टनिंग लगते हैं और कुछ एक्शन के बिल्डअप जो किए हैं, फॉर एग्जाम्पल जब हनुमान की सुपर पावर जब आती है और उसको पता नहीं है मेरे अंदर सुपर पावर है, उसकी जो सिम्टम्स दिखा है उसने मुझे याद दिलाई spiderman पार्ट 1 की। तो भाई सुनो, उस टाइम पे मैं 15 साल का था और मुझे वो स्पाइडर काटने के बाद जो कुछ भी चेंजेस उसमें आते हैं वो रियल लगा। उसी तरह इस मूवी के अंदर भी मुझे वो रियलिज्म फील हुआ। तो सोचो अगर मेरे जैसे 30 प्लस को ये चीज इतनी रियल लग सकती है तो 15 साल का बच्चा जब थिएटर में इसे देखेगा उसके लिए भी spiderman वाला मोमेंट होगा। लेकिन भाई जिन चीजों में वीएफएक्स ऐड किया है उसकी नेगेटिव में बात करेंगे, लेकिन उसके पहले वाव मोमेंट्स। अपने superhero के बैकग्राउंड में जो श्री राम बना है भाई, वो मूवी में देखो आप कैसे बना, मैं स्पॉइलर नहीं दूंगा, ऑसम। फिर जंगल के अंदर वो स्केलेटन मास्क पहन के ब्लैक मैन आता है, भाई वो क्या फाइट सीन था, वो क्या इमेजिनेशन थी। अब देखो superhero movie के अंदर जब तक कोई इमोशनल कनेक्शन नहीं बैठा तब तक वो पूरी मूवी फीकी है, एकदम इमेजिनेशन है। लेकिन इस मूवी के अंदर भाई और बहन के रिश्ते ने भाई दिल को छू लिया। जो ट्रेलर के अंदर हमको नारियल का गुच्छा लेके फाइट करते हुए दिखा भाई वो सीन, और इसके अलावा भाई कॉमेडी भी एकदम बचकान वाली है, लेकिन फिर भी आपको कनेक्ट करती है, आपको हंसाती है एकदम। वो सुपर पावर आने के बाद अपने दूध वाले दोस्त को जब शो ऑफ करता है, वो ट्रेन के सामने खड़ा हो जाना, फिर एकदम स्पॉइलर नहीं दूंगा, लेकिन भाई मजा आया। एक दिन पहले थर्सडे को इन्होंने प्रीमियर शो रखा था, लोग कम थे लेकिन सब हंस रहे थे। अब आते हैं नेगेटिव के ऊपर। सबसे पहला इलॉजिकल मोमेंट्स। जब तक हीरो को सुपर पावर नहीं दिए उसके पहले आप उसको superhero नहीं दिखा सकते, वो इलॉजिकल लगता है। हीरो को चाकू से मारा है, उसका हाफ मर्डर कर दिया, उसके बाद उसको पहाड़ से फेंका है, नीचे समंदर में गिर गया, वो उसके समुद्र में डीप डाइव करके अंदर जा रहा है। भाई ये हो क्या रहा है? और ये सब कुछ एक ही लगातार सीन में चल रहा है। आप बोलोगे कि भाई लॉजिक क्या ढूंढ रहा है तू? उस वक्त पे मूवी के स्टनिंग वीएफएक्स कवर कर लेते हैं। तो वीएफएक्स को आप नेगेटिव में कंसीडर कर ही नहीं सकते क्योंकि मूवी का बजट 20 से 25 करोड़ का है। इनफैक्ट अगर 60 करोड़ का भी है तो भी भाई आउटस्टैंडिंग काम किया है। लेकिन एक चीज है जिसको मैं बिल्कुल इग्नोर नहीं कर पाया, एकदम चोमू विलन। विलन की एंट्री हो चुकी है, धड़ाधड़ वो अपना काम शुरू कर दिया है और एकदम फॉर्मेलिटी के लिए उसकी बैक स्टोरी बीच में डाल दी है कुछ सेकंड के लिए। जब तक एक स्ट्रांग विलन नहीं मिलेगा हमको मूवी के अंदर, हम मूवी को सीरियसली नहीं लेंगे, हम एंटरटेन जरूर होंगे उससे। जितना स्ट्रांग बिल्डअप इन्होंने हनुमान कैरेक्टर के लिए किया उसका 20% भी अगर ये लोग विलन के लिए करते हैं। तो भाई बच्चों के साथ मैच्योर ऑडियंस भी मूवी को सीरियसली लेती है एकदम। लेकिन इस मूवी ने प्रूव किया है कि भाई superhero जॉनर की मूवीज को इंडिया में सीरियसली लेना पड़ेगा। वो था इसका आखिरी का पांच मिनट। एक तरफ एंड का पांच मिनट रखो और एक तरफ 600 करोड़ में बनी आदि पुरुष की वीएफएक्स टीम को रखो, भाई नंगा कर दिया पूरा। आने वाले टाइम में आपको आदि पुरुष 600 करोड़ में बना वीएफएक्स और हनुमान का वीएफएक्स दोनों के कंपैरिजन के मीम 100% दिखेंगे। फाइनली इंडियन सिनेमा से पहले मीनल मुरली, फिर ब्रह्मास्त्र, फिर मावीरन और अब हनुमान। भाई ये फिल्म मेकर्स कोड क्रैक कर चुके हैं कि इंडियन ऑडियंस को पसंद आए ऐसी superhero movie कैसे बनाते हैं। इन सबको ध्यान में रखते हुए मैं इस मूवी को सेवन आउट ऑफ फाइव देना चाहूंगा टेन में से। अगर आपके घर में छोटा बच्चा है और आप उसको ये मूवी नहीं दिखाने ले जा रहे हो तो साला आप क्राइम कर रहे हो। भाई वो बच्चा भी आपकी तरह spiderman वाला मोमेंट डिजर्व करता है। आपकी क्या राय है हनुमान को लेकर कमेंट में जरूर बताइए। किलर सूप का REVIEW आपकी स्क्रीन पे, मैं निकलता हूं कैप्टन मिलर देखने के लिए, REVIEW जल्दी आपकी स्क्रीन पे होगा। अगर हमारी सोच REVIEW में कहीं मैच हुई तो वीडियो को लाइक डिसलाइक कुछ तो जरूर करके जाना। Thank you so much, love you, take care, bye bye.